Friends, आज मैं बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। अगर आप भिंडी की नॉर्मल सब्ज़ी खा के बोर हो गए हों तो ये सब्ज़ी आप बना के खाइए। तो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ restaurent style bhindi do pyaza की रेसिपी, जो कि बहुत ही टेस्टी लगती है। आप कभी भी बना सकते हैं, कोई गेस्ट आए तो बना सकते हैं, ऐसे भी बना के खा सकते हैं, क्योंकि अभी बहुत अच्छी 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 भिंडी आ रही हैं। तो आप भी इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और बताइएगा कि कैसी लगी आपको।
Hi friends, welcome back to my channel Pushpalata kitchen. Pushpalata kitchen को सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले जब भी मैं कोई न्यू रेसिपी डालूं। और जो वीडियो के नीचे लाइक का बटन होता है उसको ज़रूर क्लिक किया करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए आज की रेसिपी मैं स्टार्ट करती हूँ।
तो भिंडी दो प्याजा बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ये चॉप किए हुए वन ऑनियन लिए हैं। वन ऑनियन के मैंने स्लाइस कर लिए हैं। एक ऑनियन के चार पीस करने हैं हमें और उसके एक एक जो पीस है वो निकाल लेने हैं। इस तरह से आप देखिए, हाथों की हेल्प से हम निकाल सकते हैं इस तरह से। तो ये हमें चाहिए क्योंकि भिंडी दो प्याजा हम बना रहे हैं तो हमें इस तरह का ही ये
स्लाइस हमें चाहिए।
उसके बाद इधर हमने भिंडी को कट कर लिया है और इधर मैंने वन टोमेटो लिया है और ये भिंडी हमें इस तरह से काटना है। भिंडी को अच्छे से धो पोंछ के साफ़ कर लेना है। यहाँ पे मैंने टोमेटो को चॉप करके ले लिया है, इसको मैं ग्राइंड कर लूँगी क्योंकि यहाँ पे हमें टोमेटो का पेस्ट ऐड करना है। चॉप किया और टोमेटो नहीं ऐड करना है। तो यहाँ पे हमारा टोमेटो का पेस्ट भी रेडी हो गया है। तो अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ पे मैंने रख लिया है कढ़ाई, उसमें मैंने मस्टर्ड ऑयल डाला है क्योंकि भिंडी है तो अगर आप मस्टर्ड ऑयल में बनाएंगे तो ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो यहाँ पे मैंने जो अनियन निकाले थे उसको मैं यहाँ पे फ्राई करके निकाल लूँगी। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा यहाँ पे साल्ट भी ऐड करूँगी ताकि अनियन हमारे अच्छे से हो जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ओनियन के अच्छे से हमारी फ्राई हो गई है और ऐसे ही हमें करना है, बहुत अधिक फ्राई नहीं करना है। तो इसको हमने निकाल लिया है और सेम कढ़ाई में हमें जो आ, हमने भिंडी लिया है उसको भी हम इसी में फ्राई कर लेंगे। तो क्योंकि हम भिंडी दो प्याजा बना रहे हैं तो हमें फ्राई करना ज़रूरी है क्योंकि इसके से हमारी जो सब्ज़ी का टेस्ट है वो बहुत अच्छा होता है। तो यहाँ पे भिंडी में चिपचिपापन नहीं आए तो हम यहाँ पे वन नींबू का जूस यहाँ पे हमें डाल रही हूँ। तो अब यहाँ पे हमें भिंडी को अच्छे से फ्राई कर लेना है। ऑयल आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, कम ज़्यादा, मैंने बहुत ज़्यादा ऑयल का यूज़ नहीं किया है। तो इसको हमें अच्छे से कर लेना है फ्राई। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारी भिंडी फ्राई हो गई है। अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। तो प्लेट में निकालने के बाद फिर हम सेम कढ़ाई में ही तड़का लगाएंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने थोड़ा ऑयल और ऐड किया है क्योंकि ऑयल बहुत कम था। वहाँ पे जीरा डाला मैंने, उसके बाद यहाँ पे मैंने जिंजर ग्रेट करके लिया है और चॉप करके ओनियन लिया है। इसको हमें अच्छे से भून लेना है। हमें तब तक भूनना है जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं हो जाए और अच्छे से कलर नहीं आ जाए इसमें।
उसके बाद जब हमारी अनियन भुन जाएगी तब हम उसके बाद मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच धनिया पाउडर ऐड किया है और स्वाद के अनुसार रेड चिली, और यहाँ पे मैंने ये ऐड किया है सब्जी मसाला। तो ये धनिया जीरा पाउडर है और सब्जी मसाला। मसाले आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। हल्दी हम बाद में ऐड करेंगे क्योंकि पहले ऐड करेंगे तो हमारी हल्दी जल सकती है, तो हल्दी को हमने बाद में ऐड किया है। तो अब हमने इसे अच्छे से भून लिया है। इसके बाद हमें यहाँ पे अपने जो हमने टोमेटो को पेस्ट बनाया था वो ऐड करना है। तो यहाँ पे हमें अच्छे से टोमेटो को भून लेना है तब तक जब कि जब तक कि ये अच्छे से भून नहीं जाए और एकदम अच्छे से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अच्छे से भुन रहा है हमारे। एक बार हम इसे कवर कर देंगे और यहाँ पे थोड़ा साल्ट ऐड कर देंगे ताकि इसके अंदर मसाले के अंदर साल्ट आ जाए, ताकि भिंडी के अंदर अच्छे से चला जाए। तो यहाँ पे आप कलर देख सकते हैं कितना अच्छा आ रहा है मसाले का। और उसके बाद हम उसको ओपन करेंगे। अभी आप देख सकते हैं तेल मसाला छोड़ने लगा है, मीन्स कि हमारा मसाला अच्छे से भुन चुका है। तो इसके बाद फिर हम यहाँ पे जो bhindi fry करके रखे हैं वो ऐड करेंगे। इसको ऐड करने के बाद हमें अच्छे से मिला लेना है। तो आप देख सकते हैं, और बहुत हल्के हाथों से मिलाना है हमें, और नहीं तो हमारे भिंडी इधर टूट सकता है। तो आप देख सकते हैं हमें हल्के हाथों से मिला लिया है। आप देख सकते हैं कि यहाँ अच्छे से भिंडी हमारी हो रही है। तो जब ये थोड़ी सी मसाले के अंदर पक जाएगी, फिर जो हमने स्लाइस किए हुए अनियन रखे थे फ्राई करके, वो हम यहाँ पे ऐड करेंगे और कुछ अनियन हम बचा लेंगे जो कि हम गार्निश में यूज करेंगे। उसके बाद इसे भी हम अच्छे से मिला लेंगे और उसके मिलाने के बाद थोड़ी देर हम इसे कवर कर देंगे एक से दो मिनट तक। कवर करने के बाद फिर हम इसको एक बार बीच में और चला लेंगे तब तक कि जब तक कि भिंडी तो फ्राई है, लेकिन थोड़ा हमें इस मसाले के अंदर अच्छे से इसको पकाना है। तो अभी आप देख सकते हैं ऑयल सेपरेट होने लगा है, तो मीन्स कि हमारी भिंडी रेडी हो चुकी है। इस तरह से हमें कर लेना है। यहाँ पे अब हमने एक बाउल लिया है, उसमें मैं भिंडी को सर्व कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने भिंडी सर्व कर दिया है, आप देख सकते हैं। और तो फ्रेंड्स बहुत ही यम्मी दिखने में लग रही है, तो खाने में तो बहुत ही टेस्टी थी। और आप भी इस तरह से एकदम बनाइए, बहुत मसालों का भी यूज़ नहीं है और बहुत टेस्टी बनती है एकदम रेस्टोरेंट जैसी। और तो फ्रेंड्स आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा भिंडी दो प्याजा की रेसिपी। आप इसको पूरी पराठे के साथ खा सकते हैं, किसी के साथ भी, दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं, गेस्ट आए तो बना सकते हैं और बहुत ही टेस्टी लगती है। और अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आती है तो लाइक कमेंट शेयर बिल्कुल करना ना भूलें। तो और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन को प्रेस कर दें ताकि अगली रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और फ्रेंड्स लाइक करना बिल्कुल ना भूला करें।
आपका एक लाइक हमें बहुत मोटिवेट करता है अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए साथ शेयर करने के लिए। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye friends, good day, take care, thanks for watching my video, bye bye.